Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys LinkedIn ads course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट ब्रांड लिफ्ट। गाइस सबसे पहले तो हम लोगों को ये समझना होगा कि आखिर ब्रांड लिफ्ट का मतलब क्या होता है, और उसके बाद देखेंगे हम लोग कि LinkedIn प्लेटफॉर्म के अंदर Brand Lift Test का जो हमें ऑप्शन मिलता है वो क्या है। गाइस बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इस वीडियो को आप पूरा देखें तभी आप इस कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। काफी नया कॉन्सेप्ट है, पहले LinkedIn के अंदर नहीं था, अभी ये LinkedIn के अंदर प्रेजेंट है। तो ये किस टाइप का टेस्ट है और इससे हमें क्या एनालिसिस जो है वो मिलती है और LinkedIn ने इस टेस्ट को क्यों दिया है LinkedIn प्लेटफॉर्म के अंदर, इन सभी चीज़ों को समझने के लिए वीडियो को पूरा आपको देखना पड़ेगा। अगर आपने बीच में छोड़ दिया ना तो चीज़ें नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो का हर एक पार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले इस चीज़ का मतलब समझने की कोशिश करते हैं कि ब्रांड लिफ्ट टेस्टिंग या Brand Lift Test, इसका मतलब क्या है। देखो, जब हम लोग LinkedIn के प्लेटफॉर्म के ऊपर अपने कैंपेन को रन करेंगे तो बहुत सारे लोगों तक हमारे ऐड की रीच होगी। मैं मान के चलता हूं कि हमारे जो ऐड की रीच हुई वो एक लाख लोगों को हमारे ऐड की रीच हुई। तो कुछ जो बहुत ही जनरल मैट्रिक होती हैं उनको हम लोग स्टडी कर लेते हैं, जैसे हमारी रीच कितनी हुई, हमारे इंप्रेशंस कितने हुए, हमारा पैसा कितना खर्च हुआ, हमारी लीड्स कितनी आई, हमारी कॉस्ट पर लीड कितनी आई, ये सारी बहुत ही जनरल मैट्रिक होती हैं जिनको हम लोग स्टडी करते हैं। मैं अगर आपसे ये सवाल पूछूं कि आपका जो ऐड है वो एक लाख लोगों को दिखा, उन एक लाख लोगों में कितने लोग ऐसे हैं जिनको हमारे प्रोडक्ट की अवेयरनेस हुई, कितने लोग ऐसे हैं जिनको जो हमारे ब्रांड है या ब्रांड की बात करें या प्रोडक्ट की बात करें, प्रोडक्ट कंसिडरेशन हुआ, कितने लोग ऐसे हैं जो हमारी ब्रांड को याद रखेंगे। ठीक है, हम यहाँ पर उन जनरल मैट्रिक की नहीं बात करें, हम यहाँ पर brand awareness, brand recall, product consideration जो आप यहाँ पर देख रहे हो, इस टाइप की जो मैट्रिसेस हैं इनकी हम बात करें। तो इस चीज के लिए LinkedIn ने हमें एक फैसिलिटी प्रोवाइड करी और उसने बोला आप एक Brand Lift Test या ब्रांड लिफ्ट सर्वे आप कर लीजिए। अब ये सर्वे क्या है? देखो, सर्वे में हमारे पास ऑप्शंस होता है कि हम कुछ क्वेश्चंस पूछें, और जैसे मेरा ऐड आपको दिखा होगा तो आपको वो एक क्वेश्चन जाएगा कि भाई आपने इस ब्रांड का ऐड देखा था, क्या आपको याद है कि आपने इस ब्रांड का ऐड देखा था या नहीं देखा था। तो इस टाइप से हम एक सर्वे कंडक्ट कराते हैं। That survey is actually called as brand lift survey. अब यहां पर सवाल ये आता है कि सर क्या ये एक नए टाइप का कैंपेन है? नहीं, ये कोई नए टाइप का कैंपेन नहीं है LinkedIn प्लेटफॉर्म के अंदर, ये एक टाइप का सर्वे है, ये एक टाइप का टेस्ट है। दूसरा सवाल ये आता है क्या इसके हमें कुछ पैसे देने पड़ेंगे? नहीं, इसके आपको कुछ पैसे नहीं देने पड़ेंगे, बट इस टेस्ट की एलिजिबिलिटी के लिए आपके अकाउंट के अंदर क्यूमुलेटिव जो स्पेंट है वो कुछ होना चाहिए और वो काफी हाई है। मतलब मेरा भी अकाउंट अगर आप देखोगे यहाँ पर तो Brand Lift Test के लिए एलिजिबल नहीं है, क्योंकि जो स्पेंट का अमाउंट है वो काफी हाई है, वो अभी मैं आपको बता दूं।
मतलब Brand Lift Test या सर्वे को रन करने के लिए आपको एक मिनिमम अमाउंट जो है वो स्पेंड करना पड़ेगा LinkedIn के जो एक्टिव कैंपेन्स हैं उनके थ्रू, तभी आप ब्रांड लिफ्ट जो है वो रन कर पाएंगे। तो दो चीजें हमें क्लियर हो गई कि कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी है, पहली बात। दूसरी बात ये कि ब्रांड लिफ्ट का मतलब क्या होता है। ब्रांड लिफ्ट से हम बेसिकली ये जज करना चाहते हैं कि हमारी जो ब्रांड है, हमारा जो पेज है, हमारा जो कंपनी है जिसके लिए हम एड्स रन कर रहे थे, उसकी ब्रांड अवेयरनेस, उसकी रिकॉल या उसकी जो प्रोडक्ट कंसिडरेशन है वो हो पाई या नहीं हो पाई। तो ये नॉर्मल मैट्रिक नहीं है, ठीक है। अब इसको देखते हैं प्रैक्टिकली इसको किस तरीके से करेंगे और क्या-क्या हमें ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो यहां पर आ जाता हूं मैं LinkedIn के ऊपर, और अगर आप यहां पर जाओ, जैसे ये टेस्टिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा है, ठीक है, तो कैंपेन परफॉर्मेंस के बगल में आपको टेस्टिंग का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पे आ जाओ और यहां पर देखो टेस्टिंग में दिख रहा है आपको run test to optimize your campaigns, और यहां पर हमें क्रिएट टेस्ट का ऑप्शन दिख रहा है। और अगर मैं टेस्ट के ऊपर क्लिक करूंगा तो Brand Lift Test हमें यहां पर दिखेगा। अब ये देखो आपको यहां पर कुछ इस टाइप से जो आपका सर्वे का इंटरफेस है वो लोगों को दिखाई देगा, ठीक है। सर्वे का बेसिकली पोस्ट आप बोल सकते हो, सर्वे की जो पोस्ट है वो लोगों को दिखाई देगी। अब देखो यहां पर पूछा जा रहा है do you recall seeing an ad for brand product. अब यहां पर हमारे ब्रांड का नेम आ जाएगा, ऑनलाइन और on mobile device in the last seven days, yes no, तो इस टाइप से वो रिप्लाई कर सकेगा। तो इसके रिजल्ट हमें मिलेंगे, इससे पता चलेगा कि जो हमारा प्रोडक्ट या सर्विस, हमारी जो ब्रांड है उसकी रिकॉल वैल्यू कितनी है, ठीक है। तो यहां पर हम लोग शुरू करते हैं। ब्रांड लिफ्ट का नाम मैं यहां रख देता हूं, जैसे Brand Lift Test. एंड आपके पास ऑप्शंस होता है कि आप कितने क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं, जो आप यहां पर देख सकते हो, how many matrices do you want to measure, उसके बेसिस पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अगर मान के चलता हूँ कि मैं थ्री क्वेश्चंस करना चाहता हूँ, फोर क्वेश्चंस, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर लिख देना। तो मैं थ्री क्वेश्चंस लिख देता हूँ। और आपको अगर इस टेस्ट से रिलेटेड कुछ डिस्क्रिप्शन लिखना है तो वो आप मेंशन कर सकते हो। It is totally up to you. अगर आपको लगता है कि लिखने की जरूरत है तब तो ठीक है, अदरवाइज आप इसको इग्नोर कर दो। How many matrices do you want to measure. अब यहां पर देखो आप लिखा हुआ है यहां पर मिनिमम क्यूमुलेटिव बजट रिक्वायर्ड। अगर आप दो मैट्रिसेस को मेजर करना चाहते हो, जैसे रिकॉल एक मैट्रिक है, ठीक है, अगर आप नीचे आओगे तो आपको यहां पर दिखेगा जैसे एड रिकॉल एक मैट्रिक है, उसी तरीके से यहां पर अगर आप देखो तो एडेड अवेयरनेस है, रिकमेंडेशन है, प्रोडक्ट कंसिडरेशन है। तो जितनी भी मैट्रिक आप ऐड करते जाओगे कि मैं ये भी मेजर करना चाहता हूं, मैं ये भी मेजर करना चाहता हूं, मेरे को इस बारे में जानकारी चाहिए, तो उसके हिसाब से जो आपका क्यूमुलेटिव बजट है वो बढ़ता जाएगा। तो it's a huge huge amount. अगर आप दो का ही देखो तो लगभग लगभग अगर आप यहां पर देखोगे तो 69 लाख रुपीस है ये, ठीक है, ऑलमोस्ट 70 लाख रुपीस आपके जो एक्टिव कैंपेन्स हैं उनका क्यूमुलेटिव मतलब ज्वाइंट जो उनका स्पेंड है वो होना चाहिए। तो अगर आप इस टेस्ट को एक महीने तक रन कर रहे हो तो एक महीने का जो सम है, ठीक है, जो आपके एक्टिव कैंपेन्स का बजट है वो इतना होना चाहिए, तब आप दो मैट्रिक्स को मेजर कर सकेंगे। तो इट्स अ बिग नंबर, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स में नहीं है अभी, अगर आप यहाँ तक पहुंच जाते हो तो आप देखो बहुत सारा हैवी अमाउंट आपको चाहिए, ठीक है। तो मैं एक बार के लिए सारी मैट्रिक यहाँ पर ऑन कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर अच्छे खासे ऑप्शंस जो हैं वो आपको यहाँ पर दिखने लगे, ठीक है। तो ये Brand Lift Test का नाम हो गया, अगर डिस्क्रिप्शन की जरूरत है वो हो गया, कितनी मैट्रिक हम मेजर करना चाहते हैं वो हो गया यहाँ पर। और यहाँ पर अब आप देखो there are zero campaigns in this account with a total zero budget allocated. तो कोई बजट तो यहाँ पर एलोकेट हुआ नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मुझे ये रेड वार्निंग यहाँ पर दे रहा है, ठीक है। बट कोई बात नहीं, हम लोग सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं। आपका यहाँ पर स्टार्ट डेट और एंड डेट है। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये वाला जो Brand Lift Test है ये 90 डेज तक जो है वो रन करने का आपके पास ऑप्शन है। अब आप बोलोगे कि सर ये तो मैं कर सकता हूँ क्योंकि अगर मैं दो क्वेश्चंस रन करूँ तो 70 लाख का जो अमाउंट स्पेंड है वो भले 90 डेज में ना हो, बट और ज़्यादा अगर हम इस टाइम फ्रेम को बढ़ा दें तो उतने दिनों में तो मैं स्पेंड कर दूंगा। तो चलिए बढ़ा देते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर तो ये क्वेश्चंस के हिसाब से ही बजट मांग रहा है, तो क्वेश्चंस हम दो ही रखेंगे लेकिन टाइम फ्रेम बढ़ा देते हैं। तो फिर यहाँ पर हमें 90 दिनों के बजाय मान लेते हैं कि अगर हम एक मंथ और बढ़ा देते हैं तो 120 दिनों में हमें उतना अमाउंट स्पेंड करना पड़ेगा। बट जैसे ही आप ये चीज़ करोगे, जैसे मैं यहाँ पर जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर जैसे ही मैं इसको बढ़ाता हूँ ना, आप देखोगे ये आपको एरर दे देगा कि आपका जो टेस्ट ड्यूरेशन है वो 3 से 90 डेज के बीच में ही होनी चाहिए और उस दौरान आपके एक्टिव कैंपेन्स का जो क्यूमुलेटिव बजट है वो इतना होना चाहिए, दो सर्वेस के लिए, तीन सर्वेस के लिए बढ़ जाएगा, चार के लिए और बढ़ जाएगा, पाँच के लिए, छः के लिए, उसके अकॉर्डिंग रहेगा, ठीक है। तो मैं इसको एक बार के लिए वापस चेंज कर देता हूँ। अभी आपको समझ में आ रहा होगा, है ना, और बहुत सारी चीज़ें, इसलिए मैंने पहले ही बोला आपको कि आप थोड़ा सा इसको सीरियसली देखिएगा पूरा, तभी आपको इसका पर्पस समझ में आएगा। नाउ कम्स द क्वेश्चंस वाला पार्ट, ठीक है। तो ब्रांड नेम तो मुझे डालनी पड़ेगी ना, तब तो वो प्रीव्यू में यहाँ दिखाई देगा। तो मैं चलिए ब्रांड नेम यहाँ पर डाल देता हूँ। लेट से मैं ब्रांड का नाम Umar Tazkeer डाल देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर देखें तो देख सकते हो आप, do you recall seeing an ad for Umar Tazkeer online और on mobile device in the 7 days. तो ये केवल प्रीव्यू है कि इस टाइप का सर्वे जाएगा। It is a promoted thing. तो आप बोलोगे सर क्या इसके पैसे पड़ेंगे? नहीं, इसके पैसे नहीं पड़ेंगे, ये बिल्कुल फ्री है, ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है, बट इसकी एलिजिबिलिटी काफी कॉस्टली है। नीचे आते हैं हम लोग और यहाँ पर अगर आप लैंग्वेज देखो तो लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, that we will keep it as by default English. अब ये हमारा सर्वे क्वेश्चन नंबर 1 हो गया, ठीक है। अब क्योंकि ये brand metric by default selected है यहाँ पर, तो एड रिकॉल रिक्वायर्ड है। Do you recall seeing an ad, वो यहाँ पर लिखा हुआ है। पॉसिबल रिस्पॉन्सेज में देखो येस, मतलब हम चाहते हैं कि जो हमारा डिजायर्ड रिस्पॉन्स है वो येस हो, ठीक है, इसके अगेंस्ट, तो वो तो बिल्कुल ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के ऊपर। तो मुझे चाहिए जैसे रिकमेंडेशन, ठीक है। तो यहाँ पर देखो how likely you want to recommend Umar Tazkeer to someone else, very likely, somewhat likely, neutral, somewhat unlikely. तो these are the survey questions, ठीक है। इसी तरीके से थर्ड क्वेश्चंस एडेड अवेयरनेस से रिलेटेड, फोर्थ क्वेश्चन जो है वो ब्रांड फैमिलियरिटी से रिलेटेड है, फिफ्थ क्वेश्चन जो आप यहाँ पर देख रहे हो that is related to brand favourability, ठीक है। उसी तरीके से सिक्स्थ क्वेश्चन जो है वो प्रोडक्ट कंसिडरेशन से रिलेटेड है। तो ये इस टाइप से हमारे क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आपको जो प्रीव्यू है वो दिख रहा होगा, ये एड रिकॉल का प्रीव्यू है। अगर आप ब्रांड फेवरेबिलिटी का प्रीव्यू देखना चाहें तो इस टाइप से लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। एक इनका जो डॉक्यूमेंटेशन है दैट इज़ वेरी ग्रेट, आप यहाँ पर जाकर जो इनका डॉक्यूमेंटेशन है उसको भी आप पढ़ सकते हैं। मैं न्यू टैब पे ओपन कर दूंगा तो यहाँ पर आपको सारे जो एलिजिबिलिटी वगैरह है वो दिख जाएगी। जैसे अगर आप यहाँ पर जाएं, ठीक है, how brand lift testing works, तो यहाँ पर आपको पूरा डॉक्यूमेंटेशन काफ़ी डिटेल में मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर चेक करें ना, manage a brand lift test, create a brand lift, guidelines है यहाँ पर, ठीक है। तो ये देखो मैं इसकी बात कर रहा था, for each brand lift test you need a minimum of ninety thousand dollars U S D. तो वो हम लोगों ने इक्विवेलेंट मेरा, क्योंकि करेंसी जो सेट थी वो I N R set थी, इसलिए आपको नाइन्टी थाउजेंड डॉलर्स ना दिख के वो सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड दिख रहा था, सेवेंटी लाख सॉरी रुपीज़ के अराउंड दिख रहा था। और जैसे जैसे आप क्वेश्चंस बढ़ाते जाओगे, सर्वेस के क्वेश्चंस जैसे जैसे बढ़ाते जाओगे, एडिशनल पैंतालीस हज़ार डॉलर यूएसडी जो है वो ऐड होता जाएगा उसके अंदर, फाइन। तो ये इन्होंने मेंशन किया हुआ है यहाँ पर, और किस टाइप से वो बजट कैलकुलेट होता है वो भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है इन्होंने। बट हम लोग अगर यहाँ पर आ जाएं वापस तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि Brand Lift Test का मतलब क्या है, ठीक है, और प्लेटफॉर्म्स इसको ऐड कर रहे हैं अपने इंटरफेस के अंदर। तो यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं। आप देखो ये रिजल्ट सेटिंग्स है। In your brand lift report you will learn how your brand lift results compare to the other brand lift test that selected the same region and industry. तो मतलब अगर हम कंपैरिजन करना चाहें कि दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस का किस टाइप से, तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ एशिया, ठीक है, और अगर मैं एडुकेशन इंडस्ट्री में हूँ तो will select education industry, that's it. और क्योंकि यहाँ पर एरर है, अभी आप देखो based on the chosen number of questions active campaign in the account don't have enough budget to run brand lift test, तो वो है नहीं, इसलिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है। Otherwise you can go ahead and click on launch, और ये आपका जो Brand Lift Test है ये लॉन्च हो जाएगा। तो आई बिलीव चीज़ क्लियर हो गई होगी कि ब्रांड लिफ्ट का मतलब क्या है, किस टाइप की फैसिलिटी हमें प्रोवाइड कर रहा है, और जब एलिजिबिलिटी होगी तो रन भी कर लिया जाएगा। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.